नमस्कार दर्शकों, घर में गरीबी और दरीदिता आने की निशानिया क्या क्या होती है, गरीबी और दरीदिता कैसे होती है, गरीबी कैसे आती है, हम आपको आज बताने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से और उसके कारण भी बहुत ही छोटे छोटे होते हैं, जिनको आप विश्वास भी नहीं कर सकते कि आपके घर में गरीबी इस करण से आ रही है। आप उन्हें सुधार करके अपने घर में माता लक्षमी को प्रवेश करा सकते हैं। दरीदिता को दूर कर सकते हैं। आईए जानते हैं क्या-क्या है गरीबी आने के कारण। सबसे पहले जा समर्थ रहता है। उस व्यक्ति को आया इंकम भी बहुत कम होती है। अपनी इंकम को बढ़ाना है और गरीबी को मिटाना है। तो आप उपाई तो करें ही करें। हमारी चैनल पर उपाई भी डले हुए वो भी देखिएगा। इसके सांसाथ वीडियो में भी बताने वाले ह कैसे आप सुधार करें और किन-किन चीजों को अपने घर से बाहर निकालें। क्या ना होने दें क्या होने दें। हर व्यक्ति अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रयास करते हैं। बहुत महनत करते हैं लेकिन उसके लिए उसका पूरी लगन और जिग्यासा के सां गषिवरी में परना में ऐसे बड़तों नहीं है। काट छाट करें नहीं तो वह आपको बरबाद भी कर सकता है तुलसी माता लक्षमी है और लक्षमी अगर सूख रही है तो उसे पानी डालिए नहीं तो उसे सुख जाए तो उसे हटा दीजिए तुरंत ही किसी पवित्र नदी में विसरजित कर दीजिए नहीं तो वह आपको अगला है काली चीटियां घर में खाने पीने की नमकीन या कैसे भी प्रदार्ध पढ़े रहते हो आपके किचिन में जब्र तो तुरंत साफ सफाई कीजिए, साफ सफाई नहीं करी तो काली चीटियां हो जाएंगे और काली चीटियां होना घर में सबसे बड़ा बुरे समय का इसारा होता है काली चीटी सबसे बड़ा बुरे समय लाती है, काला चीटा हो या काली चीटी हो ध्यान रखिएगा तुरंत घर की सफाई कीजिए घर में लगे पोधे आपके घर में लगे पोधे हरे भरे होने चाहिए और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके घर में जो भी पोधा हो उसमें काटे नहीं होने चाहिए काटेदार पोधे अपने घर से बिल्कुल हटा दीजिए काटेदार पोधे का मतलब है कर्ज आपके घर पे कर्ज बढ़ता ही चला जाएगा काटेदार पोधे कभी मत लगाईए अपने घर में या गलती आपने की है तो तुरंट सुधारिए अगला है जाडू तूटी फूटी जाडू को भी निकालिए जो जाडू आप इस्तेमाल नहीं करते हैं तूटी है पड़ी है सड रही है गल रही है लेकिन उसे फेक नहीं रहे हैं चट पर या कहीं ऐसी कुड़े कड़कर में स्टोरेज में पटक दिखे उसे तुरंट निकालिए और उसे किसी भी फ्रक्ष के नीचे विसरजित करके आईए नदी तला में विसरजित करके आईए घर में जाडू लक्षमी का प्रतीक मानी गई है दरीदिता को मत नियताव दीजिया पुरानी ये टूटी फूटी जाडू रखके जो भी सामान आपके घर में टूट फूट रहा है काच का जैसे चाय पीने वाला मग या फिर कोई भी बरतन इस्टील का पीतल का तामबे का कट रहा है तूट रहा है उसे तुरंट फटा दीजिये तूटे फूटे बरतन में भोजन ना कीजिये वे गरीबी और कंगाली को इशारा करती है अगला है चिपकली चिपकली आपके घर में होना बहुत ही शुब माना चाता है माता लक्षमी साक्षात आपके घर में चिपकली का प्रतीक है अगर आपके घर में चिपकली है तो उसका निरादर मत कीजिये और चिपकली जमीन पर रेंगती हुई दिखे तो शीगरी उसे घर से भगा दीजिये क्योंकि जमीन पर रेंगने का कारण है आपके घर में कंगाली आना यदि चिपकली आपके किचिन में भगवान के मंदिर में रहती है तो बहुत ही अच्छा है कहीं भी दिवार पर रहती है तो वो ठीक है लेकिन जमीन पर अगर चलने लगे जिस दिन जमीन पर चलती हुई दिखे उस चिपकली को आप बाहर निकालिए वो दरीदिता का सबसे बड़ा कारण है जमीन पर चिपकली तब ही चलती है जब आपके घर में दरीदिता आने वाली रहती है चिपकली अनेको बच्चों को पैदा करते टाइम जमीन पर चलती है और जब चिपकली बच्चे पैदा करती है तब चिपकली को घर के बाहर होना चाहिए ना कि घर के अंदर इस बात का विशेज ध्यान रखें आप पर भारी संकट भी आ सकता है और कहा गया है कि जब चिपकली आपके सिर पर गिरती है बालों पर गिरती है तो यह समझ लिये है कि आपके मनत्यू निकट है नजदीक है इस बात का प्रमान है वाश्चु शास्टर में और कई ऐसे तंत्री विद्याओं में भी कहा गया है कि चिपकली सिर पर गिरना बहुत ही अशुब माना जाता है मृत्यू का निकट होना माना जाता है आप चिपकली से दूर रहें, घर में हैं ठीक है लेकिन उससे दूरी बनाए रखें अगला है कववा, अगर किसी इस्तरी के सिर पर कववा आकर बैठ जाए तो उसके पती कोई बड़ी मुसीबत आने से नो ही रोख सकता कववे से दूर रहें, कववा अगर दिख जाए तो उसे घर से भगाने की कोशिश करें कववा चत पर आकर बहुत सारे आपको इशारे करता है, यदि आपके घर में कववा आता हो, तो उसे घर पर नहीं बैठने दे जादा देर तक, कववा घर पर आकर आवाज करना शुब नहीं होता इशारा देता है आपकी कंगाली को बिल्ली घर में बिल्ली का रोना भी बहुती ज़्यादा गंगाली का प्रतीक होता है घर में दरिदिता का प्रवेस होता है बिल्ली कही जाए तो एक हमारी हिंदू संस्क्रती में बिल्ली को अशुब माना जाता है कई जगा पर बिल्लू को शुब भी माना जाता है लेकिन कई जगा पर बिल्ली को अशुब माना जाता है हमारे देश में बिल्ली रोते समय बहुती अशुबता फैलाती है बिल्ली जब रोती है तो हमारे घर में कुछ बुरा होने का संकेत होता है बिल्ली को जब भी रोता देखें अपने घर के दरवाजे पर आकर या कहीं भी खिड़की पर या घर के अंदर गुस्ती है तब तो उसे सीगरे से सीगर भगाएं घर से घर से निकालें आप इस बात का प्रमान है कि बिल्ली को रोता हुआ अपने घर में ना पाएं रो रही है तो उसको तुरंत भगाएं अपने घर से अगला है आपके घर में अगर कोई भी सूरज धलने के बाद याने शाम के टाइम शाम के बाद कोई भी आपके घर में किसी भी चीज़ को मांगने आए कोई भिकारी आया, आस्पडोस के लोग आया, मित्र आया, फ्रेंड आया, कोई भी आया, रिष्टिदार आया, कुछ भी मांगने आ रहा है, उसे कुछ भी ना दे, बोल दें, हाँ देंगे लेकिन कल देंगे सुभा के टाइम ऐसा बोल दें, क्योंकि रात के समय किसी को भी कुछ सावन नहीं देना चाहिए लक्ष्मी नाराज हो जाती है, क्योंकि वह समय लक्ष्मी के आगमन का होता है वो लक्षमी के आगमन के समय पर आप अपने घर की लक्षमी किसी को दे देंगे तो फिर लक्षमी भी आपके घर में नहीं आएगी वो वारत से चली जाएगी अगला है घर में सुबह उठकर घर का पूरा साफ सफाई करके प्रति दिन घर से बाहर फएक देना चाहिए घर के मुखेदवार के बाहर वा कचरा होना चाहिए घर के अंदर नहीं होना चाहिए इस बात का विशेश ध्यान रखें लक्षमिज वही आती है जहां साफ सफाई होती है अगला है घर में लगी घड़ी आपको बहुत संकेत देती है अग यदि आपके घर में घड़ी बंद पड़ी है तो उस घड़ी को चालू कीजिए या फिर घर से निकाल दीजिए तूटी फूटी घड़ी घर में ना रखें बंद घड़ी बिलकुल ना रखें जो भी घड़ यदि आप किसी समसान में जाते हैं तो वहाँ बिल्कुल मत हसिए शांत रहिए रसोई घर के पास टॉलेट ना बनवाईए रसोई घर के पास भगवान का इस्थल बनवाईए या कोई रूम बनवाईए जब भी भोजन करें हाथ दोई बगेर भोजन ना करें शांके समय बिल्कुल ना सोईए महमान आने पर नाराज ना होईए दान से नाखुन ना काटना ओर्टों को खड़े-खड़े बाल नहीं सवारने चाहिए खड़े-खड़े बाल नहीं बांगने चाहिए गरिदा का सबसे बड़ा कारण है यदि किसी नदी में आप पवित्र नदी में इसनान करने जा रहे हैं तो वहाँ जूते चपल ना पहने उस नदी में पेशाप बिल्कुल ना करें गाय बेल को लाद ना मारें किसी गरीब का अपमान ना करें और किसी गरीब को धोका भी ना दे कई लोग ऐसे होते हैं जो सबजी बाजी खरीदने जाते हैं छोटी मोटी ऐसी चीज़े खरीदने जाते हैं किसी गरीब को धोका दे कर आ जाते हैं उसका सामान चोर लाते हैं या फिर उसको ठग लेते हैं ठगने वाले बहुत से लोग बैठे हैं, जो बेचने वाले जदा खरीदने वाले ठग लेते हैं, ऐसा ना करें, किसी गरीब के पेट पर लाद ना मरें, रात के समय जाडू बिलकुल ना लगाएं, मकडी के जालो को टाइम टू टाइम अपने घर में साफ सफाई करते रहें, जालो को उतारते रहें, जूते चपल मुख्यदवार के सामने ना रखें, दीपक को फूक मार कर कभी नहीं बुजाना चाहिए, मंदिर को साफ सुतरा रखना चाहिए, अपने घर के मंदिर हो, उसमें सफाई बिलकुल अच्छे से रखना चाहिए, गंदगी बिलकुल नही के निशानिया होती है। यह बाता लगए कि कोई विद्वा हो तो वह ठीक है लेकिन विद्वा औरद भी सरपर पल्लू जरूर रखे। इस बात का प्रतीक है माता लक्ष्मी की क्रप़ प्राप्ट करनी है तो अपने घर में इन नियमों को जरूर अपनाए और जो हमने उपा जरू कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ